Hello what's up guys, my name is Binod Bahadur Thapa and welcome to JavaScript in 100 days. जी हाँ गाइस, तो आज है हमारा thirty fifth day and I hope guys आप लोग बहुत ही ज़्यादा ऑसम होंगे एंड बहुत ही ज़्यादा आपको मज़ा आ रहा होगा। तो गाइस आज के चैलेंज बताने से पहले अभी तक अगर आपने बाकी के चैलेंजेस को चेकआउट नहीं किया तो उनको भी जरूर चेकआउट कर लीजिएगा जब भी आपको समय मिलेगा। एंड वर्ल्ड बेस्ट JavaScript का ये जो कोर्स है उनको भी जरूर चेकआउट कीजिए, बहुत ही ज़्यादा मज़ा आने वाला है, ठीक है। एंड आज का स्पेशली जो हमारा क्वेश्चन होने जा रहा है वो होने जा रहा है ऑन ऑब्जेक्ट। तो वो जो ऑब्जेक्ट है मैंने मेरा JavaScript एडवांस में हमारा स्टार्टिंग जो सेक्शन है वही ऑब्जेक्ट है, तो इसको एक बार आप जरूर पह-, पहले देख लीजिएगा, है ना। एंड आप यहाँ पे आइए देख लीजिए। So we need to write a function and, uh, basically एक सिंपल फंक्शन है, बट आपको थोड़ा सा वो सोचने पे मजबूर कर देगा, यार इतना सिंपल वाला प्रोग्राम है फिर भी इतना सोचना पड़ रहा है, क्योंकि आपको बस ये चेक करना है कि जो भी ऑब्जेक्ट आप पास कर रहे हो क्या वो एम्प्टी है या नहीं। आई I mean mean, कितना सिंपल है ना ये कि कोई भी ऑब्जेक्ट अगर आप पास कर रहे हो इज इट एम्प्टी और नॉट. सिंपल, जैसे ये वाला जो पार्ट है ये एम्प्टी है, ठीक है। एंड अगर आप ये वाला पार्ट देखोगे तो ये काइंड ऑफ लाइक एम्प्टी नहीं है, बट फिर भी कोई कोई लोग इसको एम्प्टी बोलेगा क्योंकि इसकी जो वैल्यू है नल है। Though we have one, uh, key and then again here also we have one key, but again उसकी वैल्यू एक अनडिफाइंड है। तो मैं कहीं ना कहीं तो मैं ये तो बोलूँगा कि भाई ये एम्प्टी तो नहीं है, बट जो भी हो, ठीक है। यहाँ पे इन्होंने इट्स एम्प्टी लिखा है मेरे, uh, जो भी लाइक, uh, टीम है, but I think it's not empty क्योंकि at least we have one key. तो अब आपके माइंड में आ रहा होगा कि अरे ये तो बहुत ही ज़्यादा बेसिक है, बहुत ही ज़्यादा सिंपल है, समझ रहे हो मैं क्या कहने की कोशिश कर रहा हूँ। तो देख लो, आ, इसको मैं करूँ उससे पहले मैं ये चाहूँगा कि कैसे आप वीडियो को कीजिए अभी के अभी pause and try it yourself. Alright guys, तो आई होप आपने एटलीस्ट ट्राई किया होगा। एंड आप में से जितनों ने भी सबसे पहले ये सोचा अरे यार ये तो बच्चों वाला है, let's, uh, do like, uh, object dot length L E N G T H, if it is triple equal to zero it means, uh, it's empty, है ना। आप इस तरीके से लिख दो it's empty, else, uh, it's not empty, right. आपने कुछ ऐसे ही सोचा होगा नॉट एम्प्टी। तो अब मैं इसको रन करता हूँ, है ना, एंड यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ, इसको मैं, uh, क्लीन करके रन कर रहा हूँ। It's not empty, it's not empty, हैं ये क्या हो रहा है भाई, सभी की सभी इट्स नॉट एम्प्टी आ रहा है मुझे तो, बट एटलीस्ट ये जो पार्ट है ये तो एम्प्टी है, ये तो मुझे देख के पता चला ना इस ऑब्जेक्ट के अंदर तो ना की वैल्यू कुछ भी नहीं है, तो फिर भी इट्स नॉट एम्प्टी क्यों आया, राइट। इसलिए मैंने ये प्रोग्राम रखा एंड ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि बहुतों को अभी तक ये आइडिया ही नहीं है कि ऑब्जेक्ट जो है, like in JavaScript everything is an object, right. चाहे वो आपका एरे हो, array is an object, string, string is an object, क्योंकि वो इटरेबल है एंड उसमें हम लेंथ प्रॉपर्टी एंड इंडेक्सेस की मदद से वैल्यू को गेट कर सकते हैं। But when it comes to your object itself, then ना तो आप उसको लाइक इटरेट कर सकते हो, ना उसमें आप ये इंडेक्सेस यूज कर सकते हो। आई गेस इंडेक्स फिर भी कर सकते होंगे but most of the time नहीं कर सकते। एंड, uh, ना ही आप लूप चला सकते हो, ना ही आप ये जो लेंथ प्रॉपर्टी उसको आप यूज़ कर सकते हो।
क्यों नहीं कर सकते? क्योंकि आपको ऑब्जेक्ट जो है थोड़ा सा हटके दिखाना था JavaScript वालों को, क्योंकि सब ऑब्जेक्ट है, बट अगर ऑब्जेक्ट भी वही सेम चीज़ करेगा जो सब कर रहा है तो फिर ये हटके कैसे हुआ, इसलिए जो ऑब्जेक्ट में कुछ काम नहीं करता है। तो ये अगर आपने सोचा होगा तो गाइस ये काम नहीं करता है, आप कभी भी ऑब्जेक्ट का लेंथ नहीं पता लगा सकते। एंड ऊपर से ऑब्जेक्ट का ये पास बाय रेफरेंस या पास बाय वैल्यू वाला जो फंडा है ये भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जो कि मैंने एडवांस कोर्स में बताया, तो प्लीज़ देख लीजिएगा ये पास बाय रेफरेंस क्या होता है, ठीक है। तो ये तो काम नहीं करेगा, चलो इसको तो मारो गोली। तो अब हम क्या कर सकते हैं, ऑब्जेक्ट डॉट लेंथ मुझ तो मुझे पता नहीं चला, हाँ, लेकिन हम इसको गाइस एक चीज़ जरूर कर सकते हैं कि इसकी जो की है उनको हम इटरेट कर सकते हैं। तो एक हम काम ये कर सकते थे, फॉर लेट की इन ऑब्जेक्ट, ठीक है, ऑफ भी मैं यहाँ पे यूज़ नहीं कर सकता, मैं फॉर ऑफ उसको भी मैं यूज़ नहीं कर सकता यहाँ पे बाय द वे। एंड यहाँ पे कंडीशन सिंपल ये लगा सकते थे कि हमारा ये जो ऑब्जेक्ट है हैज़ ओन प्रॉपर्टी करके एक मेथड होता है हमारे पास, एंड फॉर सम रीजन मुझे सजेशन नहीं आ रहा उसका, बट कोई नहीं। मतलब हमारे पास ये जो ऑब्जेक्ट है, क्या उसमें ये जो की है, क्या ये उसकी अपनी खुद की प्रॉपर्टी है? सिंपल इसका मतलब यही है ना, हैज़ ओन प्रॉपर्टी, मतलब ये जो ऑब्जेक्ट है इसमें ये जो नेम है क्या इसकी अपनी प्रॉपर्टी है? इफ इट्स ट्रू, राइट, अगर ये ट्रू है देन हम क्या कर सकते हैं, रिटर्न ये जो भी था, इट्स नॉट एम्प्टी वाला है ना, कॉपी एंड देन पेस्ट, ठीक है। एंड आपको बैकटिक लगेगा तभी ये काम करेगा, वरना नहीं करेगा। अब ये जो पार्ट है हमने रिटर्न कर दी, यहाँ पे मैं एल्स लिखने की जरूरत नहीं है, यहाँ पे आप रिटर्न कर दो एंड यहाँ पे डायरेक्टली आप लिख दीजिए यही सेम इट्स एम्प्टी वाला, समझ रहे हो। तो ये तो एक तरीका है कि आप इंडिविजुअली सब कुछ चेक कर रहे हो एंड द मोमेंट कोई भी एक वैल्यू उसको मिल गई तो ख़त्म, रिटर्न मतलब वो लूप के बाहर ही चला गया है ना। तो ये हम एक काम कर सकते थे। मैं अब इसको अगर रिफ्रेश करता हूँ तो अनएक्सपेक्टेड टोकन, एक सेकेंड, या so we are getting an unexpected token, कहाँ लाइन नंबर एट, लाइन नंबर एट तो ऐसा तो लाइन नंबर <laughs> लाइन नंबर एट में तो कुछ है भी नहीं। सो फॉर ऑब्जेक्ट इफ सब तो सही है, return object dot has own property, कोई प्रॉब्लम नहीं है, यहाँ पे भी सही है। ये जो फॉर लूप है वो यहाँ पे है, तो ये कहाँ क्या प्रॉब्लम हो रहा है फिर, क्योंकि यहाँ तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। कंट्रोल एस से रिटर्न कीवर्ड भी सही है, की सही है, ऑब्जेक्ट सही है, तो प्रॉब्लम क्या हो रहा है फिर? All right, all right, see it's not empty, it's empty, it's not empty and then it's not empty. तो ये देखो मेरा काम कर गया। तो ये आप कर सकते हो, राइट। तो मैं आपको अब एक और तरीका बताता हूँ, चलो ये भी बहुत लंबा था यार, बट दूसरा एक और तरीका ये कि वी हैव ऑब्जेक्ट क्लास है ना, सो हम क्या कर सकते थे, रिटर्न ऑब्जेक्ट के अंदर we have some method, let's say keys. अगर मैं कीज लिखता हूँ एंड वो ऑब्जेक्ट पास करता हूँ जो भी मुझे मिला है, ठीक है, तो अब क्या मुझे मिलता है आप वो एक बार देख लीजिएगा। यहाँ पे मैं इसको हटा रहा हूँ, इसको रन कर रहा हूँ, तो आप देखोगे name, uh, value is empty, key with, uh, null and then key with undefined. तो बेसिकली जब भी आप ऑब्जेक्ट क्लास यूज़ करते हो और उसमें कीज मेथड का यूज़ करते हो, तो आप जो भी ऑब्जेक्ट पास कर रहे हो, आप जो भी ऑब्जेक्ट पास कर रहे हो उसमें कितने कीज है, आई मीन जितने भी कीज होंगे वो ये रिटर्न कर रहा है, ठीक है। तो मुझे ये मिल गया ना, एक क्या, अब देखो ना क्या रिटर्न कर रहा है ये, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मुझे ये एक एरे में वैल्यू रिटर्न कर रहा है। तो अगर ये बात है, आई मीन जब बात आती है एरे की, देन एरे में तो we can use the length method. अब आप ये कर लो, खत्म बात। अगर ये जीरो हुआ तो फॉल्स रिटर्न हो जाएगा, अगर ये एम्प्टी नहीं है, इस केस में तो एम्प्टी होने वाला है ना, जीरो वैल्यू मिलने वाली है, मतलब मेरा अब ये एम्प्टी है या नहीं तो हो गया। देखो ना मैंने क्या कहा था कि अब हम वन, वन लाइनर देख रहे हैं, तो मैंने कल के दो, अ, जो प्रीवियस मेरे, अ, प्रोग्रामिंग चैलेंजेस थे सेम मैंने, अ, वन लाइन करके दिखाया। मैंने ये भी दिखाया कि क्यों आप ये लेंथ यूज नहीं कर सकते, करना है तो आप ये वाला एक तरीका कर सकते थे, इटरेट करके पूरा च-, कर दो। दूसरा, जब ऑलरेडी क्लास हमारे पास है ऑब्जेक्ट का, हम ये कर सकते थे, राइट। तो कंट्रोल एस सेव करता हूँ, रन करता हूँ एंड बूम गाइस, सी देखो false, true, false and then false. मेरा काम हो गया। ट्रू आपको तब मिलता है जब ये एम्प्टी होता है, राइट। इतना आपको ध्यान में रखना है बस। सो या गाइस दिस इज इट, आज इस वीडियो के लिए इतना ही। एंड अगर आपको थोड़ा बहुत ऊपर नीचे लग रहा है यार ये ऑब्जेक्ट क्लास क्या चीज़ है, what is this keys, and then we have also values as own property है। कल के दिन वापस से हम ऑब्जेक्ट के ऊपर ही एक और मैं प्रोग्राम लेके आऊँगा जहाँ पे you need to like convert object to array and then vice versa array to object back, you know. तो वो ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सो वंस अगेन इसलिए मैं आप ही की भलाई के लिए कह रहा हूँ, ये जो JavaScript एडवांस वाला है इसमें मैंने ऑब्जेक्ट बहुत अच्छे से आपको एक्सप्लेन किए, ज़्यादा बड़ा भी नहीं ऑब्जेक्ट, इसमें कुछ चीज़ें हैं जो आपको समझना ज़रूरी है, कुछ गिने चुने मेथड्स है जिसको आपको समझना ज़रूरी है। एंड वंस उतना आपको पता चल जाता है आपकी लाइफ सेट हो जाएगी, मैं आपको लिख के दे सकता हूँ, ठीक है। सो या दिस इज इट, आज इस वीडियो के लिए इतना ही। वीडियो कैसा लगा let me know in the comment section. And आज इस वीडियो का हम लाइक का टारगेट रखते हैं सिर्फ हंड्रेड लाइक्स, जो कि बहुत ही कम है। आई नो आप कर सकते हो। एंड अगर आपके माइंड में कुछ भी कमेंट्स हो या कोई इंटरव्यू क्वेश्चन हो जो आपके माइंड में आ रहा हो, या अगर आप चाहते हो मैं उसको एक्सप्लेन करूँ, यू नो, तो प्लीज़ आप कमेंट कर दीजिएगा, मैं इसके ऊपर जरूर वीडियो अपलोड कर, करूँगा। And next target is one million subscribers होगा, इस अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर दीजिएगा। मिलता हूँ मैं अब आपको नेक्स्ट वीडियो में। Till then guys, thank you so much, take care.